मेश टाजेट पार्टनर्शित से जोड़े मामलों पर बातचीत होगी दोस्त प्रेमीरा जीवन साथी के साथ संबंधों में सुधार होगा आज जो भी होगा आपके लिए अच्छा ही रहेगा पैसों से जोड़े टार्गेट पूरे करने के लिए अच्छा समय है आप लंबे समय के लिए निवेश भी कर सकते हैं या उसकी योजना बना सकते हैं आप मन लगा कर कोशिश करेंगे तो आने वाले दिनों में आपकी स्किती में अच्छा सुधार हो सकता है दूसरों की जरूरतें आपको आसानी से समच में आ जाएंगी शाम को भायों और पडोसियों के साथ समय बीतेगा विवादों में सफलता मिल सकती है नेगेटिव जिम मेदारियां आपके काम में रुकावट बन सकती है किसी को उधार पैसा ना दे नहीं तो वापस मिलने की समभावना कम ही है कुछ काम में आपको कनफ्यूजन रहेगा इस वज़ा इसे परेशान हो सकते है क्या करे पानी में और मूत्र की टूबून मिला कर नहाए लवप्रेम संबंधों में चल रहे असंतोष का मामला खुल कर सामने आ सकता है लब लाइफ की हर बात खुल कर होगी और कई गलत फहमयां भी दूर हो सकती है संबंध मधुर बनेंगे करियर बिजनिस में सावधानी रखे किसी को पैसा उधार ना दे स्टूडेंट्स परेशान जरू रहेंगे लेकिन परेशानियों का हल मिल जाएगा हेल्थगेस्ट्री का प्रांगलम हो सकती है भोजन में परहेज रखे व्रिश्टाजिर्थि खुद पर भरोसा करे तो आपकी कोशिशों में कमी नहीं रहेगी सितारों का मिला जुला असर रहेगा किसी सामुहित गतिविथी की लीडर्शिट करेंगे दोस्तों और रिष्टेदारों के साथ संबंध अच्छे रहेंगे परिवार से जोड़ी परेशानियां खत्म हो जाएंगी अन्य लोगों के साथ confidence से पेश आएंगे दूसरों की मदद करने के लिए आप हर संबंध कोशिश भी करेंगे ऐसे लोगों से contact करने की कोशिश जरूर करें जो आपके लिए मत्वपूर्ण है नेगे कि आपको अलग अलग जिम्मेदारिया निभानी होंगी मदद के लिए दूसरों पर बहुत ज्यादा निर्भर रहेंगे तो दुखी हो जाएंगे किसी प्रकार की देरी या confusion की स्थिती में थोड़ा थैहरे रखें आपकी सेहत थोड़ी नाजूप भी हो सकती है साबधान रहें क्या करें किसी ब्राह्मन को अनार का जूस पिलाएं लब आपका मन जोखता है वही करें वह वाहित जीवन सामान में रहेगा पार्टनर के साथ समय बिताने का मौका मिलेगा प्यार भरी बाते होंगी समय सुकून से बीतेगा करियर कार्यक्षेत्र और बिजनेस में परेशानियां खत्म हो सकती है साथी से स्योग मिलेगा बिजनेस में बड़ा मौका भी मिल सकता है स्टूडेन्स को म्यनत से कम परिरणाम मिलने से तनाव रहेगा लठ सेहत कम जोर रहेगी समय पर भोजन करें और पूरी मीन दिले मिथुन पांच एक तिर कुछ व्याभारिक मामलों से निपटने में सफल हो सकते हैं रचनात्मा कोशिशों के लिए भी दिन अच्छा है अपनी भावनाएं किसी भी धंग से जाहिर करने में बहुत हद तक सफल रहेंगे पुरानी समस्याएं निपट जाएंगी आपके लिए समय ठीक रहेगा आने वाले एक दो दिनों में यात्रा हो सकती है करियर या परिवार के मामले में कोई बड़ा फैसला भी ले सकते हैं जो आपके लिए फायदे मन रहेगा पैसों के मामलों में सिर्फ वही कहें और करें जिसके लिए आपका मन राजी हो सिहत खले से ठीक भी रहेगी नेगेटिव मन में रोमांस को लेकर टेशन हो सकती है थोड़े सावधान रहे आपके सामने काम का बोच ज्यादा रहेगा आर्थित समस्या भी हो सकती है बिना सोचे समझे निलेश करने से बचे पैसों को लेकर कोई योजना बना रखी है तो उसमें बदला हो सकता है अचानक मिली किसी नई सूचना के कारण ऐसा हो सकता है नए काम शुरू ना करें जो किम भरे फैसले ना ले क्या करें आम वला पाउनर खाए लवलव लाइफ में अजीब स्थिती का सामना भी करना पड़ सकता है पार्टनर के साथ घूने भी जा सकते है करियर आर्थित समस्या आए रहेंगी किसी को पैसा देने या कहीं पैसा लगाने से बचे कर तो जेटिव कोई अच्छी खबर मिल सकती है पैसों के लिहाज से समय अच्छा है अचानक धन लाग हो सकता है जीवन साथी या विजनेस पार्टनर के साथ विचार में मर्श होगा दिन अच्छा रहेगा आपको मदद मिलेगी और काम समय पर पूरे होंगे किसी बात्या स्थिति को लेकर आपके मन में कोई डर हो सकता है कोई भी काम सावधानी से करना अच्छी बात है लेकिन ज्यादा ही सावधानी डर में बदल सकती है पूरी कोशिश करके भी आप सबको संतुष्ट नहीं कर सकेंगे निजी मामलों में आपके विचारों को आसपास के लोगों का समर्थन नहीं मिल सकेगा सौंदर्य से संबंधे त्वस्तूयों पर पैसा और समय खर्च हो सकता है क्या करें सफेद चंदन का तिलक लगाए लब जो संबंध आपको भावनात्मत मजबूती देते हैं उनके बारे में अकेले बैठकर और भराई से विचार करें लब लाइफ के लिए दिन अच्छा हो सकता है करियर अधिकारियों की तरफ से तनाव हो सकता है कोई अच्छी खबर भी मिल सकती है स्टूडेंट्स के लिए दिन अच्छा है फिल्थपुरा आने रोगों से मुक्ती मिलने के योग है सेहत भी अच्छी रहेगी सिंग पाजिर धिवाब का अधिकार बढ़ सकता है दोस्तों और भायों की मदद से धनलाब होगा किसी बड़े काम को पूरा करने की जिम्मेदारी भी मिलेगी पाफिस में वास का काम भी करना पड़ेगा आपके लिए लोग कुछ ना कुछ खते रहेंगे लेकिन आप सही रास्ते पर इमानदारी और मजबूती से आगे बढ़ें आपको सफलता मिलेगी जो भी नए मौके मिलते हैं उनका फायदा उठाने के लिए तयार रहें आमत्वर पर लोग आपकी बात सुनेंगे भी और मानेंगे भी समय भीताने का कोई नया तरीका गिमाग में आएगा धन लाब होगा पुराना रुका हुआ पैसा मिल सकता है सेहत पर ध्यान दे कोई नया काम करने से फले किसी अनुध्वी की सला जरूर ले नेगेटिवाज आपकना बहुत कुछ चाहते हैं और अपनी बातों को लेकर थोड़े जिद्दी भी रहेंगे यह स्थिति आपको परेशानी में डाल सकती है आप दोस्तों के किसी भी तरह के मामलों में पढ़कर समय खराब ना करें अपने काम पर ध्यान दे ज्यादा व्यस्त रहेंगे हर तरह की मेनत और कोशिशों के बावजूद कुछ ना कुछ काम पेरंडिंग भी हो सकता है आपके मन में किसी ना किसी चीज को लेकर डाउट भी हो सकता है क्या करें लोंग पर कुम-कुम लगा कर पानी में बहा दे लव पार्टनर पर आपका प्रभाव बढ़ेगा लव पार्टनर के लिए कोई खास काम भी आप कर सकते हैं जिससे आपकी अच्छी इमेज बन सकती है करियर कुछ नया करने से फले अनुधवी लोगों की सलहा जरूर ले जोकिम भरे फैसले ना ले स्टूडेंट्स को मेनत से कुछ कम सफलता मिल सकती है हेल थपेट दर्धी होने के योग है खान पान पर ध्यान दे और सावधानी भी रखे कन्या पाँचेटिव जरूरी काम निपट जाएंगे सोचे हुए बहुत से काम समय पर पूरे होंगे परिस्थितियों और मत्वा कांक्षाओं के साथ कालमेल बैठ जाएगा चंद्रमा आपकी राशी में रहेगा आपकी मत्वा कांक्षाओं बढ़ सकती है करियर से जोड़ी नई प्लानिंग हो सकती है लोग आपका साथ देंगे पैसों के मामले में कुछ फैसलों पर मन मार कर राजी होना पर सकता है आगे चल कर वही आपके फेवर में होगा आप एक्टिल भी रहेंगे समाज में अच्छी इमेज बनेगी धार्मिक काम में मन लगेगा कोई मांगलिक काम भी पूरा होगा बिजनेस में फायदा होगा आपकी सेहत भी अच्छी रहेगी पार्टनर से भी स्योग मिलेगा आप सही दिशा में सही फैसले लेंगे नेगेटिर कोई भी फैसला सोचस मज़ कर ले जल्दबाजी में किये गए काम भीगर भी सकते है कोई नकार आत्मक संकेत मिले तो संभल जाए जो खिम लेंगे तो फाल्तूद और भाग भी हो सकती है किसी को उधार पैसा भी ना दे क्या करें मीठे चावल में किसर डाल कर खाए लब-लब पार्टनर की भावनाओं को समझे पार्टनर को आपके साथ की जरूरत है आप खुद भी जिस शान्ती और प्रेम की तलाश में है वो आपको अपने पार्टनर से मिलेगी करियर बिजनेस में बड़ा फायदा भी हो सकता है धन लाब के भी योग बन रहे हैं स्टूडेंट्स कैमपस सिलेक्शन में सफल हो सकते हैं धिल्थ आपको फीस फूर्ती मसूस होगी ताजगी भरा दिन रहेगा प्रसन्नता रहेगी तुला पाजेटिव अपने निजी लक्षेओं पर ध्यान दे और पुराने दोस्तों से मिले नए लोगों से भी मीटिंग हो सकती है आपकी अच्छी इमेज बन सकती है नए पुराने और मत्वपूर्ण लोगों से मुलाकात होने के योग बन रहे हैं जो आने वाले दिनों में आपके लिए कारगर साबित होगी थोड़ा पैसा भविश्य के लिए बचाने की बात मन में आ सकती है और यहर ठीक भी रहेगा संबंधों के किसी एक मामले पर आपको काफी ध्यान देना पड़ सकता है नए लोगों से दोस्ती हो सकती है स्टूडेंट्स को अधिक मिहनत से सफलता मिल सकती है आत्म विश्वास रखे धन लाब होगा आपके जरूरी काम जो हमेशा एक ही धंग से होते हैं उनमें कुछ नया होने के भी योग है नेगेटिव ब्रहों की स्थिती भी आपको परेशान कर सकती है परेशानी में डालने वाले निजी मामलों से दूरने की कोशिश करे कारोबार से जोड़ी यात्रा भी हो सकती है ऐसी यात्रा में आपका पैसा भी ज्यादा खर्च हो सकता है पाफिस में कामकाज भी ज्यादा रहेगा और मापॉल भी बोजिल हो सकता है क्या करें धिल और गुर्ड खाए लवनी जी संबंधों के लिहाज से चुन पूती भरा समय है आज जाने अन जाने में पार्टनर के लिए आपका स्वभाव थोड़ा डोमिनेटिव भी हो सकता है करियर नए कांटैक्ट बन सकते हैं नए आफर भी आज आपको मिल सकते हैं अनुकूल परिणाम के लिए आपको ज्यादा मेहनत करनी पड़ सकती है ये उथतकान और आलास्य भी रहेगा व्रिश्चित पाजिटिक जिस काम से आपको उम्मीदे थी उसका नतीजा अच्छा रहेगा आज की गई कोशिशों का नतीजा आपके फेवर में हो सकता है कोई समवेदंशील जानकारी भी आज आपको मिल सकती है आम पौर पर आपका कानफिडेंस अच्छा रहेगा कुछ समस्याओं का समाधान अचानक मिलेगा और स्थितिया आपके अनुरूप रहेगी आज आप उन मामलों पर ध्यान दे जिनसे आपको प्रसन्नता मिलती हो बिजनिस में फायदा हो सकता है संतान पर पूरा ध्यान दे सिहत के मामले में दिन ठीक ठाक रहेगा नेगेटिव आपकरी धंदे में उन्नती या वेतन व्रधी का मामला कुछ दिनों के लिए टल भी सकता है आफिस में आप गुत रूप से होने वाले कामों में सक्रियर रुते हैं तो चुन आती पूर्ण स्थिति बन सकती है थोड़े सावधान रहे कोई असुविधाजनक स्थिती भी अचानक बन सकती है क्या करे घर या आफिस की किसी मशीन की आइलिंग करे लवलव पार्टनर से कुछ गलत फहमया हो सकती है बेतर होगा पार्टनर के साथ दिन गुजर जाने दे करियर कोई नया काम शुरू कर सकते है गलती से भी कोई राज की बात किसी के भी सामने नहीं खोले स्टूडेंट्स को मेनत से अच्छी सफलता मिल सकती है ये ल्थ सेहत सामान ने रहेगी कुछ लोगों को पेट खराब होने और सिर में गर्ग की समस्या हो सकती है धनू पाजेटि सिर्फ एक आग्रता के दम पर आज आप बहुत कुछ हासिल कर सकते हैं लगातार यही ध्यान रखें कि आपका लक्ष ये क्या है और उसे कैसे पूरा किया जा सकता है पाफिस में कोई अच्छी खबर मिल सकती है बाक्षी, यात्रा और शिक्षा के मामले आपके लिए खास रहेंगे किसी करीबी व्यक्ति के साथ रिष्टे सुधर जाएंगे भव्यश्य को लेकर जो आशंका है उस पर अपने दोस्तों से बात करें कोई समाथान भी आज आपको मिल सकता है दोस्तों और परिवार का स्योग मिलेगा कार्यक्षेत्र में सफलता भी मिल सकती है नेगेटि वाफ्यस में किसी की बुराई करने से परिशानी भी होगी कुछ लोग फाल्तू बाक्चीत में भी समय खराब कर सकते हैं किसी और तरीके से रुकावट भी पैदा करेंगे भव्यश्य को लेकर कोई आशंका आपके मन में रहेगी परिस्थितियों से मजबूर होकर आपको कुछ बदलाव करने पर सकते हैं घर अप्रिवार और कार्यक्षेत्र में आप पर दबाव रहेगा काम का बोच ज्यादा रहेगा भीर में परेशान रहेंगे वहीकल की गड़वड़ी से परेशान रहेंगे खर्चा भी ज्यादा होगा क्या करें कान से बनी सबजी या मिठाई खाए लब दिल दिमाग में भावनाए उफान पर रहेंगी खुद पर कंट्रोल करें पार्टनर के साथ दिन बीतेगा पार्टनर से स्योग मिलेगा करियर कार्यक शेत्र में काम का बोच ज्यादा रहेगा लेकिन जरूरी स्योग भी आज आपको मिलेगा आपके कामों से अधिकारी खुश रहेंगे स्टूडेंट्स को अच्छी सफलता मिल सकती है एल्थपुराने रोगों से परेशान हो सकते हैं सामधान रहे मकर पाजेटिव निलेश का कोई ऐसा आफर मिल सकता है जिससे आपको भम्यश्य में फायदा होगा पाफिस में एक्स्ट्रा वेतन के लिए एक्स्ट्रा काम भी करेंगे आपकी जिम मेदारी बढ़ेगी कुछ लोगों का थ्यान आप पर रहेगा रचनात्मक कामों और नए विचारों के लिहाज से समय बहुत अच्छा है किसी अनजाने से उग से काम पूरे हो जाएंगे पैसों से जुड़ा आपने जो फैसला लिया था उसके सुथद परिर्णाम मिल सकते हैं कोई भी फैसला सोच समझ कर ले कोई बड़ा फैसला भी लेना पड़ सकता है नेगेटिव लापरवाही से किये गए काम में भी नुत्सान होने की संभावना है मकर राशी वाले लोग भी ना सोचे समझे कोई काम शुरू ना करे जोश में आकर किसी से कोई वादा भी ना करे आज आप खुद अपने ही विचारों में उलच सकते हैं वारणी पर सहम रखे आपकी सेहत में उतारच रहावा सकते हैं क्या करे पूर्व दिशा में घी का दीपक लगाए लवाप और पार्टनर खुश मिजाज रहेंगे और खुशी खुशी दिन बिताएंगे दोस्त मिलेंगे और सब कुछ अच्छा रहेगा करियर कार्यक्षेत्र में मत भेग के कारण आप थोड़े परिशान रहेंगे पैसों से जोड़ा फायदा भी होगा जूनियर स्टाफ के साथ भी कहा सुनी भी हो सकती है करियर के लिहाज से मेनत करवाने वाला दिन रहेगा स्टूडेंट्स छोटी सी बात के कारण परिशान भी रहेंगे हेल्थ सेहत सामान में रहेगी आराम करने के लिए समय निकालना पड़ेगा कुंपटांजेटिव इस बार आपको जो अवसर मिले उनके लिए खुद को भी तयार रखे आपकी मत्वा कांक्षाए आज चरम पर रहेंगी सफलता के लिए आप पूरी कोशिश भी करेंगे मनोरंजन का कोई कार्यक्रम भी आज आप बना सकते हैं जो बात कोई और नहीं समझ सकेगा आप उसे समझ जाएंगे और इस कारण कई लोगों के साथ साथ अधिकारियों का भी थ्यान आप पर रहेगा लोग आप से किसी ना किसी तरह की सलहा लेते रहेंगे आपका दिमाग भी तेज चलेगा सलहा देने में संकोच ना करें संबंधों में मतुर्ता बढ़ेगी कोई बड़ा काम भी पूरा होगा सिहत अच्छी रहेगी ने गिर्टेव या भारिक बातों को छोड़ कर कोई बात आपको समझ नहीं आएगी रिष्टों के मामलों में साथानी और समझदारी रखनी होगी कोई ऐसी बात हर हालत में गोपनी ये रखे जो आपको पसंद नहीं है किये गए कामों का नतीजा नहीं मिलने से आप परिशान भी हो सकते हैं दोड़ भाग के बावजूद आपको अच्छा परिणाम नहीं मिल पाएगा पैसे और प्रापर्टी से जुड़े मामलों में लापरवाही करने से बचना होगा खर्चा भी ज्यादा हो सकता है क्या करे पनीर या मखन खाए लमलम लाइफ में किसी फैसले पर पहुंच सकेंगे इससे कई दिनों से चली आ रही परिशानियां कम होंगी पार्टनर के स्योग से लम लाइफ यादगार और खास रहेगी करियर कार्यक्षेत्र और बिजनिस से जुड़ा मत्वपूर्ण काम पूरा होने के योग बन रहे हैं कुछ स्टूडेंट्स को किस्मत का साथ मिलेगा हिल्थ सेहत भी अच्छी रहेगी ताजगी मसूस होगी मीन ताजेटि मीन राशी वाले लोगों के लिए चंद्रमा की स्थिती अच्छी है कार्यक्षेत्र में अच्छी खबर मिल सकती है पैसों के मामले सुलजाने में कई लोग आपकी मदद करेंगे उधार पैसों के लेंदेन में परिशानी नहीं होगी जो बात बिगर जाएगी पार्टनर उसे संभाल लेगा आपके सामने काम काज कुछ ज्यादा हो सकते हैं आप व्यस्त रहेंगे और अपने काम समय पर पूरे कर लेंगे इसमें किसी का कोई दोश नहीं होगा और थोड़े समय में सब ठीक भी हो जाएगा पार्टनर और भाग ये दोनों का स्योग मिल सकता है धैरे और सहयम से रहें नेगेटिर कुछ दोस्तों के साथ अनबन भी हो सकती है इस मामले में आप सावधान रहें कोई भी काम जल्दबाजी में ना करें तो ही अच्छा है पार्टनर से सलहा किये बिना कोई फैसला ना ले आपके कुछ काम अटक सकते हैं नए काम हाथ में ना ले सिहत नरम हो सकती है क्या करें पानी में नीला रंग मिलाकर घर या आफिस के बाहर फेंक दे लव पार्टनर के लिए समय निकाल लेंगे और समय देंगे तो मैरिड लाइफ अच्छी हो जाएगी करियर नौकरी पेशा लोगों को काम की अधिक्ता और काम समय से पूरे ना हो पाने से चेड़ चेड़ापन रहेगा स्टूडेंट्स को सफलता मिलेगी पढ़ाई में मन भी लगेगा फेल्थ सेहत नरम हो सकती है भोजन में सामधानी रखे